हेलो, इस वीडियो में हम करेंगे remedies for breach of contract of sale कि uh, अगर जो है वो contract of sale में जो पार्टीज़ हैं वो अपने प्रॉमिस को पूरा नहीं करती हैं, that means non performance by the parties either seller और बायर, तो जो एग्रीव्ड पार्टी है, जो पीड़ित पक्ष है, तो दूसरी पार्टी यानी कि तो उस पीड़ित पक्ष के पास क्या अधिकार जो है वो रहते हैं। तो breach of contract of sale में ब्रीच में be by the buyer, breach by the buyer कि बायर ने, क्रेता ने उस contract of sale का खंडन किया है, या हो सकता है कि ब्रीच बाय the seller. तो जो अगर जो है क्रेता ने उसका खंडन किया है, that means कि डिलीवरी को एक्सेप्ट नहीं किया है या डिलीवरी को लेने से मना कर दिया है और प्राइस पे नहीं किया है, ना प्राइस को वैलिड टेंडर जो है वो प्राइस का वैलिड टेंडर जो है वो ऑफर जो है वो सेलर को दिया है, तो अपने जो भी उसका प्रॉमिस उस contract में बनता है तो बायर ने उस प्रॉमिस को पूरा नहीं किया है, तो सेलर को जो रेमेडीज़ मिलती हैं वो मैंने आपको जो है वो अपनी पिछली वीडियो में बताई थी, जिसमें हमने जिसको हमने किया था राइट्स ऑफ अनपेड सेलर की हेडिंग में किया था कि जो है वो बायर ने अपने प्रॉमिस को पूरा नहीं किया, मतलब अपनी पेमेंट नहीं की है, तो उस केस में जो है वो सेलर के पास, अनपेड सेलर के पास क्या क्या राइट्स रहते हैं against goods, against the buyers, उसके बारे में मैंने आपको वो डिटेल में वीडियो में बताया था। Right of lien, right to stoppage in goods, stoppage goods in transit, right to resale, right of withholding delivery, या बायर के अगेंस्ट उसको जो राइट्स मिलते हैं, suit for a price, suit for damages, suit for anticipatory breach, suit for interest. तो ये कुछ राइट्स जो है वो uh, आपको मैंने अपनी पिछली वीडियो में राइट्स ऑफ अनपेड सेलर में डिटेल में बताए हैं। तो आज की जो इस वीडियो में हम करेंगे rights of buyer against the seller for the breach of contract की यहाँ पर हम जो करेंगे आज, क्योंकि सेलर के जो राइट्स हैं उसके बारे में हम राइट्स ऑफ अनपेड सेलर वाले टॉपिक में कर चुके हैं, वो सेम ही आप uh, लिख सकते हैं उसमें। बट uh, यहाँ पर क्या है कि uh, जो बायर है उसको क्या राइट्स मिलते हैं अगर सेलर अपने प्रॉमिस, अपना जो है वो प्रॉमिसेस को पूरा नहीं करता है, अपने जो ऑब्लिगेशंस हैं उस contract में उसको परफॉर्म नहीं करता है, तो non performance by the seller, that means breach of contract by the contract of sale by the seller, उस केस में बायर को क्या क्या राइट्स हैं, क्योंकि जो, जो सेलर है उसकी ड्यूटी है कि ऑनरशिप ट्रांसफ़र करे सेलर से बायर को, गुड्स की डिलीवरी दे, जो उसने सैंपल दिखाया था उस सैंपल के अकॉर्डिंगली जो है वो गुड्स उसको डिलीवर किए जाएं, मर्केंटेबल कंडीशन में हो, तो वो जो कंडीशन वारंटीज़ का चैप्टर में बताया था कि उस तरह से जो है वो आ, सामान की गुड्स की डिलीवरी जो है वो सेलर से बायर को होनी चाहिए, उसकी ऑनरशिप उसने ट्रांसफ़र करनी है, तो जो भी उसकी ऑब्लिगेशन उस contract of sale में बनती है तो वो उस सेलर ने पूरी करनी होती है। बट इन केस की सेलर जो है वो अपनी उन ड्यूटीज़ को पूरा नहीं करता है तो आ, जो क्रेता है उसके पास कुछ अधिकार जो है वो इस सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट 1930 में दिए गए हैं, उसके बारे में हम पढ़ लेते हैं। तो पहला इसमें जो है That is suit for damages for non delivery, कि अगर जो है वो सामान डिलीवर नहीं कर रहा है तो उस केस में जो है वो नॉन डिलीवरी के लिए जो भी उसके नुकसान, बायर को जो भी नुकसान उसकी वजह से उठाना पड़ा है वो उसके लिए क्लेम फाइल कर सकता है। That is defined under section 57। तो वो Damages कैसे डिटरमिन किए जाते हैं कि जैसे फॉर एग्जांपल कि जो भी उसका contract प्राइस है और उसको फिर उन्हीं सामानों का मार्केट प्राइस के साथ कंपेयर करके देखा जाता है कि उसको कितना नुकसान हुआ है और उस नुकसान के लिए जो है वो बायर seller से क्लेम फाइल कर सकता है। फॉर एग्जांपल कि जो बायर है उसने जो है वो contract किया था कि ये सामान जो है वो हज़ार रुपये में जो है वो मुझे उसने खरीदना था, बट अब मार्केट में वो सामान जो है वो थाउजेंड रुपीज़ का जो सामान था, एक हज़ार रुपये का जो सामान था वो थाउजेंड रुपीज़ से वन थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़ का हो गया। That means कि टू हंड्रेड रुपीज़ का उसको जो है वो नुकसान उठाना पड़ रहा है, तो वो जो उसके Damages हैं उसके लिए वो क्लेम फाइल कर सकता है। That is suit for damages for non delivery, कि अगर वो सामान उसको नहीं मिल पा रहा है, नहीं दिया जा रहा है, जो seller है उसको डिलीवर नहीं कर रहा है, तो वो Damages के लिए क्लेम फाइल कर सकता है under section 57। Then suit for specific performance, निर्दिष्ट निष्पादन के लिए मुकदमा। तो ये क्या है स्पेसिफिक Performance, कि आप कहते हैं कि मुझे तो वही स्पेसिफिकली जो मैंने जिसके लिए contract किया था मुझे ये क्लेम नहीं चाहिए, मुझे नुकसान की भरपाई नहीं करवानी है, मुझे तो जो भी मैंने contract किया था वही स्पेसिफिक गुड्स जो है वो मुझे चाहिए। मतलब स्पेसिफिक Performance जिस चीज़ के लिए contract किया गया था उसी के लिए आप जो है वो बायर के पास ऑप्शन है कि वो seller को उसके लिए सूट फाइल कर सकता है कि वो प्रॉमिस जो उसने seller ने किया था वो ही प्रॉमिस जो है वो पूरा करें। That is suit for specific performance. But वो सूट फॉर स्पेसिफिक Performance उसके लिए कुछ कंडीशंस रहती हैं। तो उसमें जैसे कि जब गुड्स जो है वो स्पेसिफिक गुड्स हैं, असर्टेन गुड्स हैं, तभी जो है वो आप इसको स्पेसिफिक Performance के लिए जो है वो फोर्स कर सकते हैं। और वो स्पेसिफिक Performance की पॉसिबिलिटी होनी चाहिए according to specific relief act 1877, तो उसके अकॉर्डिंग है तभी उसको स्पेसिफिक Performance के लिए बोला जा सकता है। और ये जो स्पेसिफिक Performance है ये राइट सिर्फ contract में, contract of sale में बायर के पास ही है, seller को स्पेसिफिक Performance का जो है वो राइट नहीं मिलता है। और एक और पॉइंट यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात है कि ये जो सूट फॉर स्पेसिफिक Performance है ये उन्हीं चीज़ों के लिए किया जाता है नॉर्मली जहाँ पर कोई एंटीक पीसेस की बात हो रही है या फिर जो है वो कोई पर्सनल स्किल वाली बात है कि कोई पेंटर है उसको आपने कहा है कि मेरी पेंटिंग बनानी है, या किसी म्यूजिशियन को आपने कहा है कि मेरे लिए म्यूजिक कंपोज करना है, तो वो कोई पर्सनल स्किल वाली बात है या कोई एंटीक पीस है, तो उस केस में जो है वो सूट फॉर स्पेसिफिक Performance जो है वो फाइल करने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ बायर के पास है, seller के पास ये राइट अवेलेबल नहीं होता है। That is defined under section 58। Then suit for breach of warranty, जैसे मैंने आपको डिटेल में बताया था कंडीशंस एंड वारंटीज, शर्तें तथा आश्वासन के बारे में। तो जो शर्तें होती हैं वो मेन पर्पज होता है contract का, और अगर वो पूरी नहीं होती तो जो पार्टी है एग्रीव्ड पार्टी, उसके पास राइट रहता है कि वो contract को खत्म कर सकती है। बट ब्रीच ऑफ warranty जो आश्वासन है वो उसके साथ कलेटरल होती है, उसके साथ जुड़ी हुई होती है, बट उसका मेन एलिमेंट नहीं है। तो इन केस की वो warranty का उल्लंघन किया जाता है, warranty को ब्रीच किया जाता है, warranty का खंडन किया जाता है, तो उस केस में फिर जो है वो जो भी उसके नुकसान हुए हैं उस नुकसान के लिए वो क्लेम फाइल कर सकता है। तो जो इन केस की suit for breach of warranty की warranty जो है वो पूरी नहीं की गई है, चाहे वो इंप्लाइड है चाहे वो एक्सप्रेस्ड warranty है, उसके बारे में मैंने वारंटीज के बारे में डिटेल जो है वो वीडियो बनाई हुई है, वो वारंटीज के बारे में इस प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी, warranty के बारे में और कंडीशंस के बारे में, इंप्लाइड वारंटीज, इंप्लाइड कंडीशंस, क्या डिफरेंसेस हैं उनके बीच में, तो वो कंप्लीट आपको जो है वो इस प्लेलिस्ट में वीडियोस जो है वो मिल जाएंगी। बट अगर जो है वो seller ने वो warranty को, चाहे वो इंप्लाइड है या एक्सप्रेस है, उसको पूरा नहीं किया है, तो उसकी वजह से जो नुकसान बायर को उठाना पड़ रहा है उसके लिए वो क्लेम फाइल कर सकता है। हाँ, ये अलग बात है कि जो कंडीशन है उसको warranty के तौर पे ट्रीट करने का अधिकार जो है वो बायर के पास है। तो अगर वो कंडीशन को एज अ warranty ट्रीट करता है तब जो है वो contract को पूरा कर, कर, करना चाहता है तो करके सिर्फ और सिर्फ Damages के लिए क्लेम कर सकता है। तो suit for breach of warranty की इनकेस की वो warranty seller ने पूरी नहीं की है तो जो भी नुकसान आ, उस केस में बायर को उठाना पड़ा है तो उसके लिए वो क्लेम फाइल कर सकता है। Then suit for damages of anticipatory breach by the seller की नियत तिथि से पूर्व जो है वो विक्रेता द्वारा अनुबंध का खंडन करने पर हर्जाने के लिए दावा सेक्शन 60 में डिफाइन किया गया है। तो anticipatory का मतलब होता है कि जो भी ड्यू डेट है, जो नियत तिथि है, उससे पहले ही ख, ख, उसने मना कर दिया कि मैं अपने इस प्रॉमिस को पूरा नहीं करूंगा, तो उसने जो है वो प्रॉमिस पूरा करने से मना कर दिया है। तो इसमें जो है वो बायर के पास दो ऑप्शंस रहते हैं। एक तो ऑप्शन ये है कि जिस डेट को नियत तिथि से पहले, मान लो उसने जो है वो कहा था कि मैं जो है वो 15 मार्च तक जो है उसको परफॉर्म होना था, ड्यू डेट 15 मार्च थी, बट उसने जो है वो 5 मार्च को ही, फिफ्थ मार्च को ही, फिफ्टींथ मार्च की जगह फिफ्थ मार्च को कह दिया कि मैं अपने प्रॉमिस को पूरा नहीं करूंगा। तो उसने ड्यू डेट से पहले ही जो है वो अपने प्रॉमिस को पूरा करने से मना कर दिया। तो बायर क्या कर सकता है कि फिफ्थ मार्च को ही मान ले कि जो contract है खत्म हो गया है, उसको contract को खत्म मान सकता है और उसी डेट पे जो भी उसको नुकसान हो रहा है उस नुकसान के लिए वो क्लेम फाइल कर सकता है। या फिर जो है वो ड्यू डेट के लिए फिफ्थ की जगह फिफ्टींथ मार्च तक का वेट करे और फिफ्टींथ मार्च को भी अगर जो है वो seller अपने प्रॉमिस को पूरा नहीं कर रहा है तो वो फिफ्टींथ मार्च को ड्यू डेट पर जो है वो क्लेम फाइल कर सकता है। तो ये दोनों ऑप्शंस जो है वो बायर को अवेलेबल रहते हैं in case of anticipatory breach. Then suit for interest and refund, in case की जो बायर है, बायर ने कुछ एडवांस जो है वो seller को पे कर दिया है और seller जो है वो उसके बावजूद भी जो है वो सामान अपने जो ऑब्लिगेशंस हैं वो पूरा नहीं कर पा कर रहा है या ऑनरशिप ट्रांसफ़र नहीं कर रहा है या गुड्स की डिलीवरी नहीं दे रहा है, तो फिर under section 61 sub section 2 clause B के अंडर जो है वो बायर को ये राइट अवेलेबल है कि वो जो भी उसने सामान uh, जो भी एडवांस दिया था उसका Refund वो ले सकता है, उसको उसकी uh, उस पैसे को वापस ले सकता है और जो भी पीरियड उसने जो है वो एडवांस दिया है और जब तक उसको वो Refund वापस मिलेगा उस पीरियड के दौरान में जो है वो Interest जो है उसके ऊपर चार्ज किया सकता है और वो रेट ऑफ Interest जो है वो डिपेंड करेगा कि कोर्ट जो है वो किस रेट से वो रेट ऑफ Interest जो है वो डिसाइड करेगी कि किस रेट ऑफ Interest से जो है वो पैसा seller जो है वो बायर को वापस करेगा। तो ये जो है थे आपके पास rights of the buyer against the seller for the breach of contract, कि अगर contract of sale जो विक्रय अनुबंध है उसका खंडन अगर विक्रेता करता है तो क्रेता के पास कौन-कौन से अधिकार हैं, ये आपको मैंने आज की वीडियो में बता दिया है। और अगर खंडन जो है वो बायर के द्वारा किया जाता है, क्रेता के द्वारा किया जाता है, तो जो विक्रेता को जो अधिकार हैं वो मैंने आपको राइट्स ऑफ अनपेड seller में डिटेल में बताया है, तो आप उन वीडियो से जो है वो देख सकते हैं। और इन केस कोई प्रॉब्लम है तो आप उसको कमेंट सेक्शन में जो है वो लिख सकते हैं। और आज की वीडियो में इतना ही है। Okay, thank you.